जय हिंद मेरे प्यारे सभी साथियों, कैसे हैं सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं ये video specially sub inspector communication draftsman और जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी निकली हुई है और पायोनियर की भी वैकेंसी जो निकली हुई है, उससे रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाया है। उसमें दोस्तों जो भी क्वालिफिकेशन है उससे रिलेटेड भी मैंने इसमें बताया है कि क्या-क्या चाहिए, क्योंकि बहुत बच्चे कंफ्यूज हैं, ठीक है। सिलेब मतलब कि क्या एलिजिबिलिटी इसमें है और क्या आपका फिजिकल होना है, क्या नहीं होना है। तो दोस्तों यहाँ पर सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन का ही फिजिकल है, ठीक है। बाकी जो अदर वैकेंसी है उनका ओनली मेजरमेंट है। तो इससे रिलेटेड मैंने इस वीडियो में बताया है सारा नोटिफिकेशन मैं आपको अभी बता देता हूँ कि क्या-क्या आपको चाहिए और क्या-क्या नहीं चाहिए, वो सारा चीज़। जैसे कुछ बहुत से लोग कंफ्यूज हैं कि भाई बीएससी जो है साइंस, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और जियोलॉजी है, तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो दोस्तों आप अप्लाई नहीं कर सकते, उसमें क्लियर कट फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ होना चाहिए जिसका बीएससी है। बाकी साइंस, बाकी जिसके जिसके पास बीटेक है, बीटेक आईटी है, कंप्यूटर साइंस है, तो वो अपना अप्लाई उसमें कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो डिटेल्ड में नोटिफिकेशन अब लाइक लेके आ रहा हूँ और अभी थोड़ा सा फॉर्म भरने में थोड़ा दिक्कत हो रही है क्योंकि एक दो दिन बाद अपना जो भी टेक्निकल फॉल्ट है तो एक दो दिन बाद अपना फॉर्म फिल होना चालू हो जाएंगे। बाकी online अभी भी अप्लाई कर सकते हैं आप। तो दोस्तों इस वीडियो को सारा देखना, ठीक है, और शेयर भी करना। तो नोटिफिकेशन मैं बताता हूँ इस टाइप से, ठीक है दोस्तों।
हेलो दोस्तों दोस्तों अब मैं यहाँ पर बताऊंगा आपको कि सब इंस्पेक्टर जो पायोनियर की वैकेंसी है, ड्राफ्टमैन की, कम्युनिकेशन की और स्टाफ नर्स की, तो इससे रिलेटेड सारी जानकारी मैं यहाँ पे दूंगा। काफ़ी अच्छी ये नौकरी है, काफ़ी अच्छी जॉब है, ये बहुत ही अच्छी जॉब है पायोनियर वगैरह की, कम्युनिकेशन की। हमेशा आप बटालियन लेवल पे रहोगे, यूनिट लेवल पे रहोगे, आप कभी कंपनी वगैरह पे नहीं जाओगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं टोटल आपको बता देता हूँ, सब इंस्पेक्टर जो पायोनियर है इसकी जो टोटल वैकेंसी है बीस है, सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन की तीन वैकेंसी हैं और सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन की फिफ्टी नाइन वैकेंसी हैं और sub inspector staff nurse female candidate की ट्वेंटी नाइन ओवरऑल वैकेंसी हैं। तो दोस्तों अब आगे चलते हैं दोस्तों, दस परसेंट वैकेंसी रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए। online मोड जैसे चालू ही हो चुका है दोस्तों, पर कुछ दिक्कतें अभी आ रही हैं तो वो मैं बताऊंगा कि कब वो आपका फॉर्म online फॉर्म करने से हो जाएगा वो। तो दोस्तों यहाँ पे सब इंस्पेक्टर पायोनियर का जो बेसिक पे रहेगा या जो भी है सब इंस्पेक्टर का बेसिक पे, पे रहेगा वो पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच में रहेगा, ठीक है दोस्तों। और अदर अलाउंसेज जो डीए है, ration money allowances, washing allowances and any other admissible जो भी अलाउंसेज हैं वो आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छी पे आपकी बनने वाली है, सत्तर से पचहत्तर हज़ार आपकी पचहत्तर हज़ार के आसपास आपका पे यहाँ पर फर्स्ट मतलब लगते ही मिलेगा। तो सब इंस्पेक्टर के लिए जो दोस्तों मैं एलिजिबिलिटी बता देता हूँ पायोनियर की, उसमें तीस साल की उम्र मांगी गई है, डिग्री और डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। देखो भाई, सभी लोग मतलब मेरे से वीडियो में भाई नॉर्मल किसी और वीडियो पे भी पूछ रहे थे कि सर इसमें जो एलिजिबिलिटी है क्या चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ, जो भी सब इंस्पेक्टर पायोनियर में जो भी फॉर्म भरना चाहते हैं तो भैया उनके लिए जो बीटेक होती है ना, बीटेक वाला या तो वो होना चाहिए डिग्री, ठीक है, बीटेक में जो सिविल इंजीनियरिंग हम करते हैं वो होना चाहिए, या फिर डिप्लोमा जो सिविल इंजीनियरिंग से हम करते हैं वो होना चाहिए, तो वो भी फिल कर सकते हैं। मतलब बारहवीं के बाद ये चीज़ें आप कर सकते हो, ठीक है दोस्तों, ये बात ध्यान रख लेना, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन के बारे में बताना मैं चाहूँगा। सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन में जो अठारह से तीस साल की एज है, ठीक है दोस्तों, और इसमें जो सब इंस्पेक्टर पायोनियर है उसमें दसवीं प्लस डिप्लोमा भी चलेगा, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। और ये सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन में आपका क्या चाहिए भाई, मैट्रिक सर्टिफिकेट टेंथ क्लास चाहिए, और दो साल का आपको ट्रेड्समैन सर्टिफिकेट मतलब आईटीआई का होना चाहिए, और एक साल आपको ऑटो कैड हुआ होना चाहिए भाई, ऑटो कैड आपने कहीं से कर रखी है वो होना चाहिए, ठीक है। और डिजायरेबल एक साल का एक्सपीरियंस आपका कहीं से होना चाहिए, ठीक है। तो ये ड्राफ्टमैन की वैकेंसी से रिलेटेड ये चीज़ें हैं। उसके बाद दोस्तों सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन, यहाँ पे भी बहुत बच्चों को डाउट हो रहा था कि भाई सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन की जो जो इसमें दे रखा है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन दे रखा है, इससे रिलेटेड उनको काफ़ी वो हो रहा था। देखो मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ दोस्तों, <clears throat> यहाँ पर जो डिग्री इन इलेक्ट्रॉनिक्स, भाई जिसने भी बीटेक वगैरह इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखी है, ठीक है, वो इसमें भर सकते हैं, या या फिर कंप्यूटर साइंस से कर रखी है वो भी भर सकते हैं, या फिर आईटी इंजीनियरिंग से कर रखी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, वो इसे भर सकते हैं, या फिर science with physics chemistry and mathematics. यहाँ पर ये दिया है दोस्तों कि पीसीएम से जिसने बीएससी कर रखी है, ठीक है, वो भी इसमें भर सकते हैं दोस्तों, ये बात ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर सारी डिग्री वो है, अगर बीएससी से कंप्यूटर साइंस बीएससी से बीएससी कर रखा है तो आप वो भी भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ध्यान रखना पीसीएम वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, पीसीबी जो फिजिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायो वाले हैं वो अप्लाई इस फॉर्म को नहीं कर कर सकते, ठीक है दोस्तों। या जो, जो भी जियोलॉजी वाले हैं, जैसे कुछ कह रहे होंगे कि सर मेरा फिजिक्स है आ, और केमिस्ट्री है और लेकिन मैंने जियोलॉजी लिया है, तो लेकिन वो जियोलॉजी वाला भाई भाई यहाँ पर नहीं चलेगा, ये बात ध्यान रख लेना, ठीक है दोस्तों। उसके बाद है sub inspector staff nurse. Staff nurse में भी जो एज लिमिट है आपका इक्कीस से तीस साल चाहिए, should have pass plus two in science और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और बोर्ड और इंस्टीट्यूशन। तो भाई प्लस टू वो पास होना चाहिए साइंस से, ठीक है, उसमें मतलब जैसे साइंस से होना चाहिए। उसके बाद should have three year diploma in general nursing, तो जीएनएम होना चाहिए दोस्तों, तीन साल का जो कोर्स है किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से। मस्ट रजिस्टर विद सेंट्रल और स्टेट नर्सिंग काउंसिल काउंसलिंग, तो मतलब रजिस्टर्ड होना चाहिए, सीधी सी बात है, और दो साल का एक्सपीरियंस किसी भी हॉस्पिटल में होना चाहिए। तो देखो देखो दोस्तों यहाँ पे प्लस टू आपको साइंस से चाहिए, ठीक है, तो पीसीबी, ठीक है, यहाँ पे ये ये नहीं बोला है कि पीसीबी चाहिए या पीसीएम चाहिए। देखो दसवीं से भी होती है, A N M, G N M, ठीक है दोस्तों। तो नर्सिंग वगैरह जो भी आपने तीन साल का जो कोर्स कर रखा है, प्लस टू पी सी बी से जो कर रखा है, तो वो आपका होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और वहाँ पे आपको मतलब रजिस्टर तो आपका होगा ही, सीधी सी बात है, और दो साल का एक्सपीरियंस भी इसमें चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे तीस दिन का टाइम दिया हुआ है आपको फिल फॉर्म फिल करने में। बाकी एज रिलैक्सेशन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। एज रिलैक्सेशन में दोस्तों एस सी एस टी पाँच साल की छूट है, ओ बी सी के लिए तीन, तीन साल की छूट है, एक सर्विसमैन के लिए तीन साल की छूट है, जब वो मिलिट्री सर्विस से मतलब रिटायर्ड होता है उसके जस्ट बाद। उसके बाद जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट जो भी हैं हमारे, उनके लिए पाँच साल की इसमें छूट है दोस्तों। मतलब जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जनरल के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए आठ साल, एस सी एस टी के लिए दस साल की यहाँ डिपार्टमेंटल छूट है। अगर जैसे तीस से तीस साल जैसे कम्युनिकेशन में है तो तीस से पैंतीस, मतलब पैंतीस साल की उम्र तक वो अपना ये वैकेंसी को फिल कर सकता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आगे के जो भी ये हैं, ये डोमिसाइल वगैरह जिसका जम्मू वगैरह का है, उससे रिलेटेड यहाँ पे छूट दी गई है। बाकी ये नोटिफिकेशन मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा और यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर किसी का कोई भी डाउट रहता है ना दोस्तों इनसे वैकेंसी से रिलेटेड, तो वे भी मेरे से पूछ सकते हैं, यहाँ पे सारे डाउट मैं क्लियर करने वाला हूँ आपका, ठीक है दोस्तों। क्योंकि हम इस स्टाफ से हैं तो इसी वजह से आपको ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊँगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी वो दो सौ रुपये लगेगी, ठीक है, जनरल ओबीसी वगैरह के लिए और एस सी एस टी के लिए वो छूट है दोस्तों, एग्जेम्प्टेड है, और फीमेल कैंडिडेट के लिए। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे ये सारा स्ट्रक्चर दिया हुआ है भाई, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका फ़ोटो वगैरह है वो बारह के बी का होना चाहिए, क्या सिग्नेचर होना चाहिए, वो सारा चीज़ इसमें दे रखा है दोस्तों, ठीक है। देखिए ये दे रखा है, upload the candidate have upload passport size photograph होना चाहिए आपका बारह के बी या चार के बी के बीच में अंदर अंदर उसके अंदर, ठीक है। बारह के बी या चार के बी के बीच में ही सिग्नेचर आपका होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब उसको अपलोड आप उस हिसाब से कर देना उसमें। उसके बाद यहाँ पे अब सिलेक्शन प्रोसेस, यहाँ पे सबसे मेन चीज़ आ जाती है दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों PET PST will be conducted by the board officer by SSB. SSB के जो पीईटी वगैरह हैं वो अपना कराएंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें जो फिजिकल स्टैंडर्ड होगा ओनली सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन के लिए, पहले मैं आपको बताऊंगा कि सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन के लिए जो फिजिकल होगा वो 1.6 किलोमीटर साढ़े छः मिनट के अंदर होगा, ठीक है दोस्तों। Ex serviceman are exempted from P E T, जो भी भाई फौज वाले हैं उनके लिए एग्जेम्प्टेड होगा, ठीक है पीईटी, और बाकी सभी के लिए ये होगा। और फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर चार मिनट में होगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद कम्युनिकेशन में मतलब फीमेल कैंडिडेट भी भर सकते हैं, ये सबसे बढ़िया मौका है लड़कियों के लिए भी। उसके बाद है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, PST में क्या होगा, जो भी कम्युनिकेशन है देखो candidate of sub inspector communication who qualified in physical efficiency test and candidate of sub inspector staff ये pioneer draftsman will have to undergo PST candidate including service meeting minimum height and chest will be rejected from the recruitment process. तो दोस्तों यहाँ पर सीधी सी बात आप यहाँ पे समझ लेना, सीधी सी बात मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो सब इंस्पेक्टर पायोनियर और ड्राफ्टमैन और ये ड्राफ्टमैन वगैरह हैं और ये नर्स हैं, तो इसके लिए फिजिकल भी जो है यहाँ पर नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये फिजिकल यहाँ पर नहीं होगा, देख लीजिए यहाँ डिटेल भी दे रखा है, कोई फिजिकल इनके लिए नहीं होगा, ओनली कम्युनिकेशन के लिए भाई फिजिकल है। बाकी जो PST है मतलब स्टैंडर्ड जो मेजरमेंट टेस्ट है वो ओनली किसके लिए होगा दोस्तों, ये ड्राफ्टमैन, स्टाफ नर्स वगैरह और ये, ये पायोनियर वगैरह के लिए होगा। उसके बाद दोस्तों ये फोर यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बता देता हूँ, पायोनियर, ड्राफ्टमैन और कम्युनिकेशन की जो हाइट वगैरह है उससे रिलेटेड मैं बता देता हूँ। जो भी for all candidate belonging to one and two, तो जो भी हैं कैंडिडेट उनके लिए मे, मेल कैंडिडेट के लिए 170 हाइट चाहिए, 80 से 85 उसका चेस्ट चाहिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए अपना 157 हाइट चाहिए। अब देखिए गढ़वाली वगैरह जो हैं, ठीक है, ये मेघालय, असम वगैरह, हिमाचल प्रदेश वगैरह यहाँ के लोग हैं, उनके लिए जो मेल कैंडिडेट की हाइट चाहिए दोस्तों वो 165 चाहिए, ठीक है, और मिनिमम 78 से 83 होनी चाहिए, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट के लिए 155 और नॉट एप्लीकेबल फॉर वैसे मतलब वो दे रखा है। उसके बाद कैंडिडेट बिलोंग जो एसटी वाले हैं वो उन, उनके मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच हाइट चाहिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 चाहिए। अब देखो दोस्तों for sub inspector staff nurse female के लिए क्या हाइट चाहिए दोस्तों, यहाँ मैन है ये, ये भी देख लेना। फीमेल कैंडिडेट कैंडिडेट के लिए जो भी जनरल ओबीसी वगैरह में आते हैं उनके लिए 157 चाहिए। उसके बाद जो भी सिक्किम वगैरह, मेघालय वगैरह, असम वगैरह, डोगरा, गढ़वाल या कुमाऊँ वगैरह के हैं, उनके लिए जो फीमेल कैंडिडेट की हाइट चाहिए वो 155 चाहिए दोस्तों। और जो एसटी कैंडिडेट है उनके लिए वो 150 फीमेल कैंडिडेट की एस टी, एस टी की हाइट चाहिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद होगा दोस्तों आपका आ, उसके बाद होगा दोस्तों सेकंड एग्जाम आपका Written Examination होगा। इसमें क्या है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा और it shall be three hours, duration will be of fifty one fifty marks. तो एक सौ डेढ़ सौ मार्क्स का ये होगा और डेढ़ सौ multiple choice objective type question focusing और जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स वगैरह इन चीज़ों पे वो आएगा। तो दोस्तों पार्ट वन में पचास मार्क्स का होगा, जनरल नॉलेज होगा, मैथमेटिक्स होगा, रीजनिंग होगा, जनरल इंग्लिश हिंदी ये होगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, ये मेन जो फर्स्ट पार्ट होता है ये ओनली क्वालिफाइंग नेचर का होता है। बाकी जो ये पार्ट सेकंड होता है जो टेक्निकल सब्जेक्ट जिसमें होते हैं ये, ये क्वालिफाइंग नेचर का नहीं होता है, इसी से आपकी मेरिट बनती है दोस्तों। तो जिसके भी मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं general E W S O B C के लिए पचास परसेंट चाहिए और S C S T candidate के लिए पैंतालीस परसेंट यहाँ पर उनके लिए मार्क्स चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो एस एस बी काफ़ी अच्छा डिपार्टमेंट है, कम्युनिकेशन वगैरह जो भी ये वैकेंसी निकली हुई है बहुत ही अच्छी वैकेंसी है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन जैसे ही आपका मेरिट में नाम आ जाएगा, final merit will be prepared on the basis of marked marked obtained by candidate in written examination, मतलब इसमें सी ई टी, अच्छा इसमें दोस्तों डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ नंबर पे ही ये आपका बनेगा।
आपका जो ये बनने वाला है। लेकिन जो कम्युनिकेशन वाला है उसमें पहले जो हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन का था उसमें जो इससे पहले भर्ती हुई थी उसमें इसके मार्क्स नहीं जुड़े थे, पार्ट टू के मार्क्स के हिसाब से मेरिट बनी थी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं बताऊंगा कि भाई कैंडिडेट के लिए जो डॉक्यूमेंटेशन डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन वगैरह होगा, ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह होगा और तीन गुना वैकेंसी के लिए ये बंदे बुलाए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद रिव्यू मेडिकल होगा, जो भी मेडिकल अनफिट होता है, और उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, वो भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी जो भी सिलेबस से रिलेटेड है, बाकी टेक्निकल सिलेबस मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, टेक्निकल सिलेबस आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से आएगा। ठीक है दोस्तों, ये बात ध्यान रखना। और यहाँ पर अगर कम्युनिकेशन का है तो कम्युनिकेशन में जो भी आ, जो भी वो मतलब एक डिटेल में वीडियो आपके लिए इसके लिए लेकर आ जाऊंगा। ठीक है दोस्तों, कि क्या सिलेबस कैसे कैसे आपका रहेगा, इससे रिलेटेड मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल को, जो आगे भी आपको नई।